नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम असाइनमेंट के ऊपर बात करेंगे। दिसंबर सेशन के असाइनमेंट्स का रिजल्ट कब से आना शुरू हो जाएगा उसके ऊपर बात करेंगे और साथ में बात करेंगे कि जून 2021 के जो असाइनमेंट है उनका रिजल्ट कब तक complete हो जाएगा। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, ध्यान से देखें। वीडियो की शुरुआत से पहले इस इंपॉर्टेंट अपडेट को आप जरूर देखें। में लेकर आया टॉप एजुकेटर्स के टॉप बैचेज जो कि उनतीस दिसंबर 2021 से शुरू हो रहे हैं। SSC CGL and CHSL batch 2021-2022 exam के लिए उनतीस दिसंबर 2021 से शुरू हो रहा है। GK GS batch for SSC exams, SSC MTS batch 2021-2022 exams के लिए, एसएससी स्टेनोग्राफर बैच 2021-2022 एग्जाम के लिए, SSC CPO batch 2021-2022 exam 29 December 2021 से शुरू हो रहा है। Unacademy का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको प्रायोरिटी दी जाएगी डाउट सॉल्विंग में और लाइव क्लासेस में रेज हैंड फीचर में आपके क्वेश्चंस को प्रायोरिटी बेसिस पर सॉल्व किया जाएगा। आज का डाउट फीचर जिसमें आप डाउट एंड सॉल्यूशन पर क्लिक करके अपना जो भी डाउट है उसको पूछ सकते हैं। डाउट की जो इमेज है उसको क्लिक कीजिए और वहां पर अपलोड कर दिए और एक्सपर्ट जो है आपके क्वेश्चन का आंसर देंगे। Test series for SSC aspirants, SSC aspirants के लिए फ्री और प्लस दोनों टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। एसएससी एस्पिरेंट्स जो इसका जरूर लाभ उठाएं। रेज हैंड फीचर के जरिए आप लाइव क्लासेस में अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं और उनका सॉल्यूशन पा सकते हैं। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मैराथन होने वाला है छब्बीस दिसंबर 2021 को 12 बजे 50 मिनट में 30 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और REASONING मैराथन होने वाला है 40 मिनट का होने वाला है, 30 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे 2 जनवरी 2021 को 2022 को 12 बजे। 1 करोड़ तक की स्कॉलरशिप दी जाती है इसमें और हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये अवेलेबल है। 100% स्कॉलरशिप मिलेगी उनको जिनकी 1 से 3 तक रैंक आएगी और इस तरीके से आपको 1 करोड़ तक की स्कॉलरशिप बांटे जाने वाली है। तो आप PC2021 code का इस्तेमाल कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और एसएससी कॉम्बैट जरूर दीजिए। में लेकर आया दिसंबर ऑफर जिसमें एसएससी का 1 साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको 4 महीने का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री मिलेगा। 24 महीने 2 साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको 8 महीने तक का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री मिलेगा। ऑफर 28 और 29 दिसंबर के लिए वैलिड है। अगर आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हैं तो मेरे कोड PC2021 का इस्तेमाल करने पर आपको मिलेगा एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। All set, let's crack it. सबसे पहले बात करते हैं दिसंबर सेशन के असाइनमेंट के ऊपर। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात बता दूं कि असाइनमेंट का जो रिजल्ट है वो लगातार आता ही रहता है। ऑलमोस्ट हर वीक आपके लिए एक नई अपडेट देखने को आपको असाइनमेंट स्टेटस में या फिर grade card में देखने को मिल जाती है। तो असाइनमेंट का जो अपडेट्स हैं वो तो लगातार होती ही रहती हैं, लेकिन दिसंबर सेशन दिसंबर 2021 जिसकी लास्ट डेट इस समय 31 दिसंबर 2021 है और बहुत चांसेस हैं कि आगे भी उसकी लास्ट डेट कुछ दिनों के लिए और एक्सटेंड हो जाएगी। तो उसके जो असाइनमेंट का रिजल्ट है वो आपको जब आपके जो दिसंबर सेशन के एग्ज़ाम है 20 जनवरी 2022 से वो शुरू हो रहे हैं, जब उनका रिजल्ट की पहली अपडेट आएगी जो कि मुझे लगता है फरवरी में आ जानी चाहिए, तो फरवरी में जब पहली अपडेट आएगी आपके एग्ज़ाम के रिजल्ट की, दिसंबर एग्ज़ाम के रिजल्ट की, तो उसके साथ ही आपका असाइनमेंट का भी पहली अपडेट देखने को आपको मिल जाएगी। उसके बाद तो फिर लगातार असाइनमेंट की अपडेट आती रहती है और आप छः महीने बाद सात महीने तक लगातार आपको अपडेट देखने को मिलती है। कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका रिजल्ट पहले आ जाता है, कुछ सब्जेक्ट का रिजल्ट जो होता है, कुछ सब्जेक्ट का असाइनमेंट का रिजल्ट जो होता है वो देर भी लग जाती है उसके लिए। उसके बाद बात करें अगर हम जून का जो असाइनमेंट का रिजल्ट है वो कब तक complete होगा। जून के असाइनमेंट जो है उसका रिजल्ट पहले से ही लगातार काफ़ी सारे स्टूडेंट का आ भी रहा है, अपडेट्स लगातार कॉन्टीन्यूसली हो रही हैं और ज़्यादातर स्टूडेंट का रिजल्ट असाइनमेंट का आ चुका है। उसके अलावा भी कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका असाइनमेंट का एक सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट का रिजल्ट रह गया है, तो इसमें दो या तीन कारण हो सकते हैं। सबसे पहला कारण तो ये हो सकता है कि आपने हो सकता है कि असाइनमेंट ठीक तरीके से सबमिट ना किए हो, असाइनमेंट गलत गूगल फॉर्म में या असाइनमेंट अपने गलत ईमेल आईडी पर सबमिट कर दिए हो, कोई गलती रह गई हो जिसकी वजह से आपके असाइनमेंट जो है वो रिजेक्ट कर दिए गए हो। एक ये कारण हो सकता है। अगर आपने असाइनमेंट बिल्कुल सही तरीके से सबमिट किए हैं तो आप उसके बाद भी अगर आपका रिजल्ट नहीं आया तो आप क्या कर सकते हैं, इग्नू का आईग्राम या फिर इग्नू के रीजनल सेंटर में कंप्लेन कर सकते हैं। लेकिन जो प्रोसीजर है इग्नू का वो उसी को ही फॉलो करता है और असाइनमेंट के जो रिजल्ट हैं वो जिस तरीके से आना है वो वैसे ही उसको देता है। लेकिन पूरी संभावना यही है कि जनवरी तक आपके असाइनमेंट का रिजल्ट जो है वो complete हो जाएगा और फरवरी से नए सेशन के जो असाइनमेंट है उनका रिजल्ट आएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।